बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय 14 सांख्यिकी। आज भाग 12 में हम हल करेंगे हमारी पाठ्य पुस्तक की प्रश्नावली 14.2 की प्रश्न संख्या 4 से 6 तक। हमेशा की तरह आपको अपनी नोटबुक और पेन तैयार रखना है बच्चों। हर एक प्रश्न के हल को ध्यान से समझते हुए नोट कर लेना है और बाद में बिना देखे एक बार फिर से हल करना है। देखिए, प्रश्न संख्या 4, निम्नलिखित बंटन भारत के उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में राज्यों के अनुसार शिक्षक विद्यार्थी अनुपात को दर्शाता है। इन आंकड़ों के बहुलक और माध्य ज्ञात कीजिए। हमसे इन आंकड़ों के बहुलक और माध्य ज्ञात करने को कहा गया है। दोनों मापकों की व्याख्या कीजिए। बहुलक और माध्य की व्याख्या भी हमें करनी है। आंकड़े देखिए, राज्य संघीय क्षेत्रों की संख्या हमें दी गई है और प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की संख्या हमें दी गई है। 15 से 20 विद्यार्थी हैं प्रति शिक्षक, 15 से 20 विद्यार्थी हैं। कितने राज्यों में? 3 में। 8 ऐसे राज्य हैं जहां पर उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की संख्या 20 से 25 है। 9 ऐसे राज्य हैं जहां पर उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की संख्या 25 से 30 है। इस प्रकार से इन पूरे आंकड़ों को देखिए, हमें ज्ञात करना है इन आंकड़ों का बहुलक और माध्य। तो देखिए, बहुलक पहले हम ज्ञात करेंगे और बहुलक के लिए हम पहले पता कर लेते हैं बहुलक वर्ग। क्या ये बहुलक वर्ग है? यहाँ बहुलक वर्ग की बारंबारता कितनी है? 10। क्या बोलते हैं इसे हम? F1। ठीक पहले वाले वर्ग की बारंबारता है F0 कितनी? 9। और ठीक बाद वाले वर्ग की F2, ठीक बाद वाले वर्ग की बारंबारता है 3। ठीक है, ये सब नोट करने के बाद में हम सूत्र लगाएंगे और बहुलक का मान ज्ञात करेंगे। देखिए हल को देखिए बच्चों, प्रश्न संख्या 4 का हल सबसे पहले लिखेंगे हम बहुलक वर्ग। बहुलक ज्ञात करने के लिए पहले लिखेंगे बहुलक वर्ग। कौन सा है बहुलक वर्ग? सर्वाधिक बारंबारता वाला वर्ग है 30 से 35, 30 से 35। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा बताइए। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा L आपके पास है 30। बहुलक वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग की बारंबारता F1 आपके पास है 10, F1 आपके पास है 10। बहुलक वर्ग से, बहुलक वर्ग से ठीक पूर्व या ठीक पहले वाले, ठीक पूर्व वर्ग की बारंबारता, ठीक पूर्व वर्ग की बारंबारता F zero, F zero आपके पास है 9, F zero आपके पास है 9 और ठीक बाद वाले की बारंबारता कितनी है F2 3। लिखेंगे बहुलक, बहुलक वर्ग से ठीक बाद वाले, बाद वाले वर्ग की, वर्ग की बारंबारता F two, F two है हमारे पास 3 तथा, तथा वर्ग माप, सभी वर्गों की माप या वर्ग अंतरालों की माप H कितनी है? देखिए 15 से 20 5, 20 से 25 5, 25 से 30 5, 30 से 35 5, सबकी कितनी है? 5 है, तो वर्ग माप कितनी है? 5। अब लगाइए बहुलक का सूत्र। अब बहुलक ज्ञात करते हैं, बहुलक को दिखाते किससे हैं? Z से। Z बराबर होता है L plus F one minus F zero बटे twice of F one minus F zero minus F two गुणा कितना H। मान भर दीजिए, L कितना है, निम्न सीमा है 30, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा 30, F one दस माइनस एफ जीरो नौ, twice of F one, F one का डबल दुगना हो जाएगा 20, माइनस एफ जीरो नौ, माइनस एफ टू, एफ टू कितना है 3, गुणा एच कितना है 5। तो ये आ जाएगा आपके पास 30 प्लस 10 में से 9 गया 1, 1 को 5 से गुणा करेंगे 5, बटे 20 में से 12 घटाएंगे, देखो माइनस नौ और माइनस तीन हो जाएगा, माइनस का 12, 20 में से 12 गया 8, भाग लगा दीजिए 30 प्लस जीरो पॉइंट आठ छः के अड़तालीस, दो बच गया 20 हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, चार बच जाएगा, आठ पंजे बीस, ये आ जाएगा तीस दशमलव छः दो पाँच। कितना आ जाएगा बहुलक Z का मान, Z का मान आपके पास आ जाएगा तीस पॉइंट छः दो पाँच। हमसे देखिए क्या पूछा गया था, ये जो आंकड़े हैं शिक्षक विद्यार्थी अनुपात कितना आया, बहुलक अगर हम देखें, बहुलकीय अनुपात अगर हम देखें तो बहुलकीय अनुपात आया है तीस पॉइंट छः दो पाँच, लिख देंगे। अतः प्रति शिक्षक शिक्षक प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की विद्यार्थियों का बहुलक बहुलक बराबर है तीस पॉइंट छः दो पाँच विद्यार्थी विद्यार्थी। ठीक है, तीस पॉइंट छः दो पाँच विद्यार्थी हैं बहुलकीय मान के अनुसार प्रति शिक्षक। इसे नोट कर लीजिए। और अब हम ज्ञात करते हैं बच्चों, देखिए माध्य क्या है, प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की संख्या का माध्य हम ज्ञात करेंगे पग विचलन विधि से, और उसके लिए हम बना लेंगे इस प्रकार की सारणी। तो अब हम ज्ञात करने वाले हैं माध्य और बाद में हम करेंगे तुलना। इस प्रकार की सारणी बना लेंगे। देखिए इन राज्यों की संख्याओं का टोटल कर लीजिए पहले तो तीन और आठ, तीन और आठ हो गया ग्यारह और नौ बीस, दस कितना हो गया तीस, तीस और तीन तैंतीस और दो पैंतीस। तो ये पैंतीस है राज्यों या संघीय क्षेत्रों की संख्या। एक्स आई कैसे ज्ञात करते हैं, निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा बटे दो, पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस का आधा करेंगे तो सत्रह पॉइंट पाँच, क्योंकि सतत वर्ग अंतराल है, सभी वर्ग माप बराबर है, पाँच की वर्ग माप है इसलिए पाँच जोड़ते जाऊंगा, एक्स आई आता रहेगा। सत्रह पॉइंट पाँच में पाँच जोड़ेंगे तो बाईस पॉइंट पाँच जाएगा, और पाँच जोड़ेंगे तो सत्ताईस पॉइंट पाँच, इसमें पाँच जोड़ेंगे तो बत्तीस पॉइंट पाँच आएगा, ये सैंतीस पॉइंट पाँच आ जाएगा, ये बयालीस पॉइंट पाँच, सैंतालीस पॉइंट पाँच और ये आपके पास आ जाएगा बच्चों बावन पॉइंट पाँच। एक्स आई आने के बाद में से इनमें से किसी एक को हम क्या मानते हैं, ए मानते हैं। तो सैंतीस पॉइंट पाँच को ए मान लीजिए, ए बराबर हो गया सैंतीस पॉइंट पाँच और एच ले लीजिए वर्ग माप के बराबर कितनी, पाँच। जब वर्ग माप के बराबर एच लेते हैं, सतत होते हैं, सभी वर्गों की माप बराबर होती है, तो यू आई हम लिख सकते हैं जीरो माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार एक दो तीन। एफ आई यू आई कर लीजिए, चार गुणा माइनस चार गुणा तीन करेंगे तो माइनस का बारह आएगा, आठ गुणा माइनस तीन करेंगे तो माइनस का चौबीस आएगा, नौ गुणा माइनस दो करेंगे तो माइनस का अट्ठारह आएगा, दस गुणा माइनस एक करेंगे तो माइनस का दस आ जाएगा, जीरो गुणा तीन करोगे तो जीरो आएगा, जीरो एक कम जीरो होगा, जीरो को दो से गुणा करेंगे जीरो आएगा, दो तिया कितना हो जाएगा छः। जोड़ लीजिए देखिए सबको, बारह और अट्ठारह, माइनस बारह और माइनस अट्ठारह आपके पास आ जाएगा माइनस में, माइनस में तीस, माइनस में तीस आ जाएगा क्या, माइनस तीस और माइनस चौबीस हो जाएगा माइनस का चौवन और माइनस का चौवन और माइनस दस हो जाएगा माइनस का चौंसठ। तो ये माइनस वाले तो माइनस में चौंसठ है और ये प्लस वाला कितना है, छः है। दोनों को जोड़ेंगे तो ये माइनस का अट्ठावन क्या आ जाएगा, sigma F I U I आ जाएगा। सिग्मा एफ आई आपके पास है। अब ज्ञात कीजिए माध्य। पग विचलन विधि से माध्य ज्ञात करने का सूत्र क्या है? माध्य एक्स बार बराबर होता है A plus sigma F I U I बटे सिग्मा एफ आई गुणा एच, गुणा एच। ए कितना है, सैंतीस पॉइंट पाँच आपने माना। देखिए ए कितना माना, सैंतीस पॉइंट पाँच। Sigma F I U I कितना आया था, माइनस में अट्ठावन बटे सिग्मा एफ आई कितना है, पैंतीस गुणा एच वर्ग अंतराल कितने का है, पाँच का। पाँच से इसको काटेंगे सात बार कट जाएगा, यह आएगा सैंतीस पॉइंट पाँच माइनस माइनस देखिए प्लस माइनस माइनस हो जाएगा अट्ठावन में सात का भाग लगाइए तो सात आठ छप्पन, दो बच जाएगा, पॉइंट लगाएंगे बीस हो जाएगा, सात दूनी चौदह, छः बचेगा सात आठ छप्पन, तो आठ पॉइंट दो आठ लगभग आएगा। घटा लीजिए सैंतीस पॉइंट पाँच जीरो में से आठ पॉइंट दो आठ को, तो ये दो आ, चार में से दो गया तो दो पॉइंट सत्रह में से आठ जाएगा तो नौ बचेगा और ये दो, तो ये आ जाएगा लगभग उनतीस दशमलव दो। माध्य एक्स बार बराबर आ जाएगा उनतीस दशमलव दो। लिख देंगे अतः प्रति प्रति शिक्षक प्रति शिक्षक विद्यार्थियों विद्यार्थियों की संख्या का संख्या का माध्य या माध्ययी मान माध्ययी मान कितना आएगा, उनतीस पॉइंट दो दो लिख दें या उनतीस पॉइंट दो तक छोड़ दें, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, दशमलव के एक स्थान तक आप लिख सकते हैं। हमें करनी थी इनकी व्याख्या, तो अब ध्यान से देखिए, जब हम बहुलकीय मान निकालते हैं विद्यार्थियों की संख्या का प्रति संख्या प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की संख्या का बहुलकीय मान निकालते हैं तो तीस पॉइंट छः दो पाँच आता है। यानी कि ज़्यादातर उच्चतर स्कूलों में, उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में जो बहुलकीय मान क्या दिखाता है, जो ज़्यादातर आंकड़े आपको प्राप्त हुए हैं, तो ज़्यादातर उच्चतरीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में जो प्रति शिक्षक विद्यार्थियों का अनुपात है, शिक्षक विद्यार्थी अनुपात है, वो तीस दशमलव छः दो पाँच है। और अगर औसत हम देखें, माध्य दिखाता है औसत, औसत मान अगर हम देखें तो वो अनुपात उनतीस पॉइंट दो है। लिखेंगे कैसे इस बात को, देखिए हम लिखेंगे ज्यादातर ज्यादातर विद्यालयों में विद्यालयों में शिक्षक शिक्षक विद्यार्थी अनुपात, विद्यार्थियों का अनुपात, शिक्षक विद्यार्थियों का अनुपात बराबर है तीस दशमलव छः दो पाँच बहुलकीय मान बहुलकीय मान जिसे हम कहेंगे बहुलकीय मान। जबकि जबकि औसतन अनुपात औसतन अनुपात अगर हम देखें अनुपात तो वो है उनतीस पॉइंट दो। माध्ययी मान माध्ययी मान। तो माध्ययी मान दिखाता है औसतन मान और बहुलकीय मान वो मान दिखाता है, वो आंकड़ा दिखाता है जो ज्यादातर आपको मिला है। ठीक है, तो इस तरीके से आप व्याख्या लिख सकते हैं अपने द्वारा प्राप्त किए गए बहुलक और माध्य के लिए। ठीक है, माध्य के और बहुलकीय मानों की व्याख्या आप इस तरीके से लिख सकते हैं। नोट कीजिए प्रश्न संख्या चार के हल को। प्रश्न संख्या चार में आपको बहुलक भी ज्ञात करना था, माध्य भी ज्ञात करना था और फिर अपने उत्तर की व्याख्या भी करनी थी। तो आप इस तरीके से बहुलक ज्ञात करेंगे, उसके बाद में माध्य ज्ञात करेंगे। आप पग विचलन विधि के सहायता से कर सकते हैं, प्रत्यक्ष विधि से कर सकते हैं, कल्पित माध्य विधि से, किसी भी विधि से आप ज्ञात करेंगे तो माध्य मान आपको मिलेगा, जो माध्य मान आपको मिलेगा उनतीस पॉइंट दो मिलेगा। फिर आप व्याख्या लिख दीजिएगा, व्याख्या लिख दीजिएगा बच्चों। और अब देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पांच, दिया हुआ बंटन विश्व के कुछ श्रेष्ठतम बल्लेबाजों द्वारा एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में बनाए गए रनों को दर्शाता है। तो ये जो बंटन है किसको दर्शा रहा है? बनाए गए रनों को देखा रहा है, किनके द्वारा? विश्व के कुछ श्रेष्ठतम बल्लेबाजों द्वारा। हर किसी के लिए श्रेष्ठतम बल्लेबाज बच्चों अलग होता है। जैसे मेरे लिए कौन है? सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली इत्यादि। किसी के लिए ब्रायन लारा है, किसी के लिए रिकी पॉन्टिंग है। तो उन बल्लेबाजों की बात हो रही है। ये बनाए गए रन है, ये बल्लेबाजों की संख्या है। हमसे पूछा गया है इन आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। आंकड़े आपको वर्ग अंतराल के रूप में दिए गए हैं, इनका बहुलक हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आंकड़ों को देख लीजिए। चार ऐसे बल्लेबाज हैं जिनके द्वारा श्रेष्ठतम बल्लेबाज जिनके द्वारा बनाए गए बनाए गए एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में जो रन हैं वो हैं तीन हजार से चार हजार। अट्ठारह ऐसे बल्लेबाज हैं जिनके द्वारा बनाए गए रन चार हजार से पाँच हजार तक है। और इस तरीके से कुछ कम ही कम ही बल्लेबाज ऐसे हैं बच्चों जिनके द्वारा बनाए गए रन दस हजार से ग्यारह हजार के मध्य है, जैसे हमारे लिए ग्रेट सचिन तेंदुलकर। ठीक है, तो हमें इनका माध्य ज्ञात सॉरी बहुलक ज्ञात करना है। बहुलक ज्ञात करने के लिए हम पहले देखते हैं बहुलक वर्ग। सर्वाधिक बारंबारता वाला वर्ग है ये, चार हजार से पाँच हजार। तो हल में, हल में देखिए बच्चों, लिखिए बहुलक वर्ग। सबसे पहले बहुलक ज्ञात करने के लिए बहुलक वर्ग लिखिए। बहुलक वर्ग कितना है? चार हजार से, चार हजार से पाँच हजार। फिर लिखिए बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा एल कितनी है? चार हजार है। फिर लिखिए बहुलक वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग की बारंबारता एफ वन कितनी है? बहुलक वर्ग की बारंबारता अट्ठारह है। बहुलक वर्ग की बारंबारता अट्ठारह। बहुलक, बहुलक वर्ग से, बहुलक वर्ग से ठीक पूर्व वर्ग की, पूर्व वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग से ठीक पूर्व वर्ग की बारंबारता एफ जीरो, एफ जीरो कितनी है? चार है। एफ जीरो चार है। देखिए बहुलक वर्ग की बारंबारता एफ वन, पहले वाले की एफ जीरो और इससे बाद में वाले वर्ग की एफ टू। एफ टू कितनी है? नौ है। इसे भी लिख दीजिए। बहुलक, बहुलक वर्ग से ठीक बाद के वर्ग की बारंबारता, बाद के वर्ग की बारंबारता एफ टू कितनी है? नौ। और लास्ट में लिख दीजिए वर्ग अंतरालों की माप, वर्ग अंतराल, अंतरालों की माप एच, वर्ग अंतरालों की माप एच कितनी है? देखिए सभी वर्ग अंतरालों की माप जो है एक हज़ार है, तीन हज़ार से चार हज़ार, चार हज़ार से पाँच हज़ार, पाँच से छः, छः से सात, सात से आठ, आठ से नौ, नौ से दस, दस से ग्यारह, एक हज़ार का अंतर है। तो ये माप हो गई एक हज़ार। हमें ज्ञात करना है बहुलक, तो बहुलक का सूत्र देखिए, बहुलक को दर्शाते किससे हैं बच्चों? जेड से। सूत्र क्या है? सूत्र है L plus F one minus F zero बटे twice of F one minus F zero minus F two multiply by H. L plus F one minus F zero बटे twice of F one minus F zero minus F two multiply by H. रख दीजिए मान, देखिए आपको मिल जाएगा z बराबर L, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा चार हजार, चार हजार plus F one, F one कितना है अट्ठारह, माइनस एफ जीरो चार, ट्वाइस ऑफ एफ वन अट्ठारह का डबल छत्तीस माइनस चार माइनस नौ गुणा एच कितना है एक हजार है। देखिए कैलकुलेट कीजिए बच्चों, z बराबर आ जाएगा चार हजार प्लस अट्ठारह में से चार गया चौदह, चौदह बच जाएगा गुणा में है एक हजार बटे, देखिए चार और नौ माइनस चार और नौ कितना हो जाएगा, माइनस चार माइनस नौ माइनस तेरह, छत्तीस में से तेरह घटा लीजिए, छत्तीस में से तेरह घटाएंगे तो ये आ जाएगा, देखिए छत्तीस माइनस तेरह कीजिए, तीन छः में से तीन गया तीन और ये दो, तेईस बच जाएगा। कितना बच जाएगा तेईस। ये हो जाएगा चौदह हजार, चौदह हजार में भाग लगाएंगे हम तेईस का, तो पहले देखिए तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस छः बार, छः बार चला जाएगा, आ, आ, तीन आ, छः तीन अट्ठारह हासिल एक, छः दूनी बारह और एक तेरह, एक सौ अड़तीस आएगा, दो बचेगा जीरो दशमलव, देखिए जीरो पुट करेंगे तो बीस में, बीस में भाग नहीं जाएगा, बीस में भाग नहीं जाएगा, बीस में भाग नहीं जाएगा तो फिर हम जीरो लगा लेंगे और एक और जीरो पुट कर लेंगे, ये हो जाएगा दो सौ। तो क्या नौ बार आठ बार भाग चला जाएगा, कितनी बार आठ बार, देखिए आठ या चौबीस हासिल दो, आठ दूनी सोलह और दो अट्ठारह, ये बच जाएगा शेषफल सोलह, दशमलव लगा लेंगे एक सौ साठ हो जाएगा। अब भाग चला जाएगा बच्चों लगभग छः बार भाग चला जाएगा, एक सौ अड़तीस आएगा, घटा लीजिए दो, पाँच में से तीन गया दो, जीरो लगाएंगे दो सौ बीस, तो ये नौ बार चला जाएगा। ये आ जाएगा बच्चों आपके पास z बराबर चार हजार प्लस छः सौ आठ पॉइंट छः नौ, जोड़ लेंगे तो z बराबर आ जाएगा चार हजार छः सौ आठ पॉइंट छः नौ या लगभग चार हजार छः सौ आठ पॉइंट सात। बहुलकीय मान जो आएगा वो इतने रन आएंगे। हमसे पूछा गया था बहुलक कितना है, तो बहुलक है आंकड़ों का चार हजार छः सौ आठ पॉइंट सात रन। ठीक है, नोट कर लीजिए बच्चों इसे। प्रश्न संख्या पाँच को आप इस प्रकार से हल करेंगे। सबसे पहले इन मानों को लिखेंगे, सूत्र लगाएंगे, सूत्र में मान भरेंगे और फिर कैलकुलेट करके बताएंगे। ये जो कार्य है ये रफ कार्य है बच्चों, इसे आप न दिखाएं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दिखाना भी नहीं है आपको। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़िए। अब देखिए प्रश्न संख्या छः, एक विद्यार्थी ने एक सड़क के किसी स्थान से होकर जाती हुई कारों की संख्याएं नोट की और उन्हें नीचे दी हुई सारणी के रूप में व्यक्त किया। सारणी देख लीजिए, सारणी में दर्शाई गई है कारों की संख्या और बारंबारता। सारणी में दिया प्रत्येक प्रेक्षण तीन मिनट तीन मिनट के अंतराल में उस स्थान से होकर जाने वाली कारों की संख्याओं से संबंधित है। ये जो कारों की संख्याएं हैं तीन मिनट के अंतराल में जाने वाली कारों की संख्याएं हैं। ऐसे सौ अंतरालों पर प्रेक्षण लिए गए। विद्यार्थी ने क्या किया है, सौ समय अंतरालों, तीन तीन मिनट के सौ अंतरालों में कारों की संख्याएं नोट की है। और देखिए सात बार उसे सात बार उसे कारों की संख्या जीरो से दस के रूप में, दस के बीच में मिली। चौदह बार, सौ में से चौदह बार उसे कारों की संख्या दस से बीस के बीच में मिली और तेरह बार उसे कारों की संख्या बीस से तीस के बीच में मिली। इस तरीके से इन आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। हमसे पूछा गया है ये जो आंकड़े उसने एकत्रित किए हैं इनका बहुलक ज्ञात करके बताइए। तो बहुलक ज्ञात करने के लिए हम सबसे पहले देखेंगे कि बहुलक वर्ग कौन सा है। सर्वाधिक बारंबारता ढूंढिए, सात, चौदह, तेरह, बारह, बीस, ग्यारह, पंद्रह, आठ। सबसे ज्यादा बारंबारता वाला वर्ग ये रहा। तो सबसे पहले बहुलक वर्ग आपको मिल गया चालीस से पचास। बहुलक वर्ग की बारंबारता F1 आपको मिल गई, पहले वाले वर्ग की बारंबारता F0 आपको मिल गई और बाद वाले वर्ग की बारंबारता F2 आपको मिल गई। निम्न सीमा कितनी हो गई चालीस, वर्ग माप कितने का है दस। सब कुछ मान आपके पास है, सिर्फ सूत्र में रखना है। कैसे उत्तर को लिखेंगे देखिए, सबसे पहले प्रश्न संख्या छह के हल में हम लिखेंगे बहुलक वर्ग। बहुलक वर्ग कितना है? बहुलक वर्ग चालीस से पचास, चालीस से पचास। बहुलक वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग की बारंबारता, बहुलक वर्ग की बारंबारता कैसे दिखाते हैं? F1। बहुलक वर्ग की बारंबारता F1 है बीस, F1 है बीस। बहुलक वर्ग से, बहुलक वर्ग से ठीक पूर्व वर्ग की, ठीक पूर्व वर्ग की बारंबारता किससे दिखाएंगे? ठीक पूर्व वर्ग की बारंबारता एफ जीरो कितनी है? बारह है बच्चों, ये है बारह। उसके बाद में बाद वाले वर्ग की बारंबारता लिखेंगे, बहुलक वर्ग से, वर्ग से ठीक बाद, ठीक बाद वाले, ठीक बाद वाले वर्ग की बारंबारता, बारंबारता बताइए किससे प्रदर्शित करते हैं? ठीक बाद वाले वर्ग की बारंबारता को एफ टू से प्रदर्शित करते हैं। कितनी है? ग्यारह है, ठीक है ना। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा बता दीजिए, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, निम्न सीमा एल कितनी है? एल है चालीस। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा है चालीस तथा वर्ग की माप, वर्ग अंतराल की माप, वर्ग अंतरालों की माप, वर्ग अंतरालों की माप एच से जिसे हम प्रदर्शित करते हैं कितनी है? दस दस का अंतर है क्या? जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ, साठ से सत्तर, सत्तर से अस्सी, इस प्रकार के वर्ग अंतराल हमें दिए गए हैं। तो वर्ग माप हो गई दस की। सारे मान आपने लिख लिए, अब हम सूत्र में रख देते हैं। देखिए लिखेंगे अब बहुलक, बहुलक z बराबर होता है L plus F one minus F zero बटे twice of F one minus F zero minus F two multiply by H. ठीक है, मान रखिए L का मान कितना है? बहुलक वर्ग की निम्न सीमा चालीस, एफ वन बहुलक वर्ग की बारंबारता बीस, बहुलक वर्ग से ठीक पूर्व वर्ग की बारंबारता बारह, ये है बारह minus twice of F one बीस का डबल चालीस माइनस बारह F zero minus F two ग्यारह गुणा एच, एच कितना है? दस है। ये हो जाएगा चालीस प्लस देखिए बीस में से बारह गया आठ, चालीस में से आपको घटाना है कितना? तेईस, माइनस बारह माइनस ग्यारह कितना हो गया? माइनस का तेईस, चालीस माइनस तेईस कितना होता है? चालीस माइनस तेईस हो जाएगा सत्रह गुणा दस। अब देखिए आठ गुणा दस करेंगे अस्सी, अस्सी में भाग लगाइए सत्रह का, सत्रह, सत्रह पाँच पिचासी होता है तो सत्रह चौक अड़सठ हासिल। देखिए घटा लीजिए, दस में से आठ गया दो से सात में से छः गया एक, बारह बच जाएगा। दशमलव लगाएंगे तो ये एक सौ बीस हो जाएगा। सत्रह सत्रह सत्ते एक सौ कितना हो जाएगा, सात सात उनचास हासिल, चार सात एकम सात और चार ग्यारह, एक सौ उन्नीस, एक बचेगा। दशमलव लगा हुआ है, दस बनाएंगे तो जीरो लगभग चार पॉइंट सात जीरो आएगा। चालीस में चार पॉइंट सात जीरो जोड़ लीजिए, यह हो जाएगा चौवालीस पॉइंट सात जीरो। कितना आ जाएगा, बहुलक मान आ जाएगा चौवालीस पॉइंट सात जीरो। देखिए हमसे पूछा गया था कितनी कारें हैं, इन कारों का आंकड़े आंकड़े हमें कारों के दिए गए थे, तो बहुलक लिख देंगे, बहुलकीय मान आ जाएगा चौवालीस पॉइंट सात जीरो कार। ठीक है ना, नोट कर लीजिए प्रश्न संख्या छः के हल को। इस तरीके से बच्चों हमने हल कर ली है पूरी प्रश्नावली 14.2। छह प्रश्न थे, छह के छह हमने हल कर लिए हैं। अब आपको किसी भी प्रश्न में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर कोई दिक्कत है बच्चों तो एक बार आप वीडियो पुनः देखिए, फिर से बिना देखे हल कीजिए और अपने उत्तर की जांच कीजिए। मिलते हैं बच्चों अगली कक्षा में एक नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, खुश रहिए बच्चों। धन्यवाद।